Hello friends, welcome to my YouTube channel mechanical tech Hindi. और आज हमारा टॉपिक है AUTOMOBILE CHASSIS. तो इस वीडियो में आपको AUTOMOBILE CHASSIS के अलग-अलग टाइप्स के बारे में बताऊंगा। साथ साथ मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से व्हीकल में किस-किस chassis का यूज़ होता है और किस तरह हम लोग chassis का यूज़ पैसेंजर एंड गुड्स को कैरी करने के लिए करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर अभी, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन में क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें। चलिए आइए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, AUTOMOBILE CHASSIS को अच्छी तरह समझने के लिए आपको ऑटोमोबाइल के कंपोनेंट्स को समझना ज़रूरी है कि कौन-कौन से कंपोनेंट्स होते हैं। तो एक ऑटोमोबाइल व्हीकल को हम लोग छह अलग-अलग कंपोनेंट्स में डिवाइड करते हैं। सबसे पहले होता है हमारा पावर यूनिट। ये होता है पावर यूनिट जो कि इंजन को पावर प्रोड्यूस करता है। देन जो अगला होता है वो होता है Transmission system, ठीक है, ये नीचे होता है, एक्सेल्स पे लगा होता है Transmission system. देन जो अगला होता है वो होता है बेसिक स्ट्रक्चर। बेसिक स्ट्रक्चर के अंदर frame आते हैं, Suspension system आता है, देन एक्सेल्स और फिर व्हील्स आते हैं। देन जो चौथा कंपोनेंट है वो है हमारा कंट्रोल्स। कंट्रोल्स के अंदर हमारा braking system and steering system आता है। देन फ्रेंड्स, जो अगला कंपोनेंट है वो है ऑक्सिलरीज। ऑक्सिलरीज में हमारे सिंपल जो हमारे हेडलाइट होते हैं, टेल लाइट होते हैं, इलेक्ट्रिकल जो कंपोनेंट्स होते हैं जो वो सब ऑक्सिलरीज के अंदर आते हैं। देन जो आखिरी कंपोनेंट है वो है सुपर स्ट्रक्चर, यानी कि जो बॉडी का ऊपर का पार्ट होता है वो होता है सुपर स्ट्रक्चर। चलिए, ये छह अलग-अलग कंपोनेंट होते हैं। तो इसी के तहत हमारा chassis भी आता है, AUTOMOBILE CHASSIS। तो AUTOMOBILE CHASSIS को तीन टाइप में हम लोग डिवाइड करते हैं। एक होता है conventional chassis, दूसरा होता है semi forward chassis और तीसरा होता है full forward chassis. सबसे पहले हम लोग conventional chassis की बात करते हैं। तो conventional chassis में ये होता है कि जो हमारा इंजन है, ठीक है, वो ड्राइवर्स कैबिन के जस्ट सामने माउंटेड होता है। ये पूरा का पूरा इंजन ड्राइवर्स कैबिन के सामने होता है। इससे ये होता है कि जो हमारा ड्राइवर इस तरह के conventional chassis के व्हीकल को चला रहा है वो टायर के जस्ट सामने का रोड नहीं देख पाता है। वो रोड, वो पोर्शन उसके लिए इनविजिबल होता है क्योंकि वहाँ पे हमारा इंजन आ जाता है। ठीक है, यहाँ पे मैंने रेड एरो से दिखा रखा है कि वो पोर्शन ड्राइवर्स के लिए इनविजिबल होता है। और साथ ही साथ इसमें ये होता है इस तरह के chassis में कि जो इंजन चूंकि ड्राइवर कैबिन के सामने माउंटेड होता है तो ये पूरे का पूरा स्पेस, यानी कि जो रेड एरो से मैंने दिखा रखा है, ये पूरा का पूरा स्पेस अनयूटिलाइज्ड होता है। ठीक है, आप यहाँ पे ग्रीन एरो से देख सकते हो। और इसे हम लोग पैसेंजर या गुड्स कैरी करने के लिए यूज़ नहीं कर सकते हैं। देन जो अगला chassis होता है वो होता है semi forward chassis. इस तरह के chassis में ये होता है कि इंजन का हाफ पोर्शन, ठीक है, जो आधा इंजन होता है वो ड्राइवर के कैबिन के इन फ्रंट होता है, सामने होता है, और बाकी का हाफ इंजन ड्राइवर के कैबिन में माउंटेड होता है। ठीक है, आप इस पिक में देख सकते हो। तो इस तरह के इंजन में ये होता है कि जो इंजन ड्राइवर के कैबिन के सामने है, ठीक है, बाहर में है जो, वो अनयूटिलाइज होता है, लेकिन जो पोर्शन ड्राइवर के कैबिन के अंदर है उस पोर्शन को हम लोग यूज़ कर सकते हैं गुड्स एंड पैसेंजर को कैरी करने के लिए। देन जो अगला chassis होता है वो होता है full forward chassis. इस तरह के chassis में ये होता है कि पूरे का पूरा इंजन ड्राइवर के कैबिन के नीचे माउंटेड होता है, ठीक है। तो इससे ये फ़ायदा होता है कि हम लोग ये पूरे स्पेस को यूटिलाइज कर सकते हैं for carrying passenger and goods. और एक और बेनिफिट इसमें ये होता है कि जो ड्राइवर हमारा व्हीकल चला रहा है full forward chassis व्हीकल, वो आसानी से अपने फ्रंट टायर के सामने का रोड देख सकता है, वो विजिबल होता है। So friends, thanks for watching this video. Please इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें एंड प्लीज़ मेरे चैनल MECHANICAL TECH HINDI को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you, good bye.